पुतिन पर कसेगा G7 देशों का शिखनजा रूसी तेल पर मूल्य सीमा लागू करेंगे G7 देश G7 देशों के वित्त मंत्रियों की बैठक में बनी इस बारे में सहमती तेल पर लगे प्राइस कैप से रूस के राजस्वपर बढ़ेगा दबाओ रूस ने ये हमला किया है और जो हमला करता है वो बहुत सारे इंफ्लिक्शन के लिए अट्रिशन के लिए असल में जहनी तोर पर तैयार रहता है लेकिन दूसरी पार्टीज भी तैयार है और उनका आरेंजमेंट हो गया जनल दत्ता देखिए ऐसा है कि जो कैप की बात की जा रही है जी सावन के माद्यम से यह एक्टूबर के महिने में इनका जो इनका एक मीटिंग शिडूल किया है जिसके अंदर की यूके का जो नेक्स पीम बनेगा उसको भी इन्वाइट करेंगे लेकिन ऐसा कि इसको इन्फोर्स कौन करेगा वह अपने कैप लगा दिया उस कैप को इन्फोर्स कौन करेगा जिसको वश्चकता ओयल की वो तो लेगा जहां से भी लेगा और जहां ताक एनर्जी का सवाल है तीन परकार की एनर्जी जो हम जानते हैं एक nuclear power generation है, एक thermal power generation है, एक hydro power generation है और जो चोथा जो इसका energy का मादम है, gas and oil तो अभी अगर gas and oil रशिया tight करता है, तो अभी योरो के पास विकल्प क्या है? क्या वो nuclear power plant बढ़ाएंगे? क्या वो thermal में जाएंगे? जिसके अंदर coal का खर्चा होगा, अगर वो thermal में जाएंगे, तो thermal में जाने के बाद carbon footprint बढ़ेगा, तो जम global warming की बात कर रहे हैं, जो agreements होएते उसके उपर परवा किसको है, सर? नियम बदल देंगे, वही तो नियम बनाने वाले हैं, आपने वाले दिनों में नियम बदल देंगे, coal actually सर कितना वहाँ प्रोड्यूस किया जा रहा था, अभी कितना प्रोड्यूस हो रहा था, और अभी क्या स्थिती है, मैं आपको बताऊंगा, आगे जी, यह बहुत महतुपून सवाल है, क्योंकि एक तरह से विंटर शुरू हो गई है योरोप में, और ऑटम के बाद, जो मौसम वहां आता है, उसमें हीटिंग की जरूवत होती है, लेकिन इस बारे में थोड़ा सा संकट जो है, उसको परिपेक्ष में देखने की जरूवत है, उसमें मैं ये कहना चाहूँगा, कि कई इनर्जी एंटेंसिव प्लांट्स हैं, जैसे फर्टिलाइजर है, पावर जेनरेशन है, इनको इनकी खपत में कमी करके, हीटिंग के लिए इनका गैस का इस्तमाल सुनिश्चित किया जा सकता है, इसी तरह से जो पंदरा पृति गई है, उस पे भी अमल होता नजर आ रहा है, और तीसरी और अगर देखें, तो नौर्वे से गैस की सप्लाई बढ़ाई जा चुकी है, तो ये सर जो तीनों आप उपाए बता रहे हैं, कि नौर्वे से गैस की सप्लाई बढ़ाई जाए, दूसरा आपने बताया है, कि वह इसका जो एकॉनमी पर पहले से पढ़ने वाला इंपैक्ट है, तो क्या उसका इंपैक्ट जो एकॉनमी में पढ़ रहा है, वो और ब्लीड करने लगेंगी, क्या ये अर्थवे बस्ता हैं आने वाले दिनों में